मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ।
आइए प्यारे बच्चों, आज हम ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक का अध्ययन शुरू करते हैं। इस नाटक के अध्ययन से पूर्व इसे सरल और सहज बनाने के लिए हमें इसकी भूमिका को समझना होगा, जो इस प्रकार है। ध्रुवस्वामिनी नाटक छायावादी साहित्यकार जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, जो 1933 में प्रकाशित हुआ। यह भारतीय इतिहास के स्वर्ण युग गुप्त काल की पृष्ठभूमि को लेकर रचा गया। इसमें पुरुष सत्तात्मक समाज के शोषण के विरुद्ध नारी के विद्रोह द्वारा उसके अस्तित्व, अस्मिता, अधिकार, अनुचित विवाह से मोक्ष तथा पुनर्लगन की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया गया है। यहाँ समुद्रगुप्त की मृत्यु से लेकर चंद्रगुप्त के राजा बनने तक के समय के घटनाक्रम को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पात्र सूची: ध्रुवस्वामिनी, मंदाकिनी, कोमा, चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शिखर स्वामी, पुरोहित, शकराज, खिंगिल, मिहिरदेव, सामंत कुमार, शक सामंत, प्रतिहारी, प्रहरी, दासी, कुबड़ा, बोना, हिजड़ा, नर्तकियां। प्रथम अंक इस प्रकार है। स्मरणीय बिंदु नंबर एक, प्रथम अंक का आरंभ पर्वतीय प्रदेश में रामगुप्त के युद्ध शिविर में ध्रुवस्वामिनी के प्रवेश से होता है। नंबर दो, यह विजय अभियान केवल बहाना है। वास्तव में ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति भावों का पता लगाना है। नंबर तीन, इस कार्य के लिए रामगुप्त ने अपनी बहन मंदाकिनी को दासी के रूप में नियुक्त किया है, जो अपने उद्देश्य में सफल होती है। अर्थात वो ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति कोमल भाव हैं, यह जान लेती है। नंबर चार, अयोग्य, कमजोर तथा विलासी रामगुप्त महामंत्री शिखर स्वामी के षड्यंत्र द्वारा गुप्त साम्राज्य तथा ध्रुवस्वामिनी दोनों को प्राप्त करता है, इसलिए हमेशा सशंकित रहता है, सशंकित डरा हुआ। नंबर पाँच, रामगुप्त की अयोग्यता को जानकर शकराज उसे घेर कर युद्ध के लिए ललकारता है। नंबर छह, रस विलास में डूबा रामगुप्त कोई उत्तर नहीं देता तो शकराज दो शर्तों के साथ संधि प्रस्ताव भिजवाता है अथवा भेज देता है। नंबर सात, शर्त के अनुसार ध्रुवस्वामिनी अपने लिए तथा गुप्त सामंतों की पत्नियां शक सरदारों के लिए मांगी जाती हैं। नंबर आठ, गुप्त वंशीय प्रतिष्ठा के विरुद्ध रामगुप्त संधि की शर्त स्वीकार कर लेता है। नंबर नौ, ध्रुवस्वामिनी अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए रामगुप्त से प्रार्थना करती है, मगर वह इसके लिए तैयार नहीं होता। नंबर दस, शिखर स्वामी कहता है कि राज्य और राजा की रक्षा हर वस्तु देकर होनी चाहिए। नंबर ग्यारह, असहाय ध्रुवस्वामिनी सम्मान की रक्षा के लिए आत्महत्या को तत्पर होती है। उसी समय चंद्रगुप्त आकर उसे बचा लेता है। नंबर बारह, चंद्रगुप्त स्वयं ध्रुवस्वामिनी के रूप में सामंत कुमारों को साथ लेकर शकराज से इस अपमानजनक शर्त का बदला लेना चाहता है, मगर ध्रुवस्वामिनी उसे ऐसा करने से रोकती है। नंबर तेरह, अंत में चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी व सामंत कुमारों को लेकर शकराज के पास जाता है। नंबर चौदह, चंद्रगुप्त की बहन मंदाकिनी के ओजस्वी गीत के साथ सब प्रस्थान करते हैं और पर्दा गिरता है। आइए प्यारे बच्चों, अब हम इस नाटक के पदों की व्याख्या कर उसे समझने की कोशिश करते हैं।
पद संख्या तिरसठ। चंद्रगुप्त, देवी, जीवन विश्व की संपत्ति है। प्रमाद से, क्षणिक आवेश में या दुख की कठिनाई से उसे नष्ट करना तो ठीक नहीं।
गुप्त कुल लक्ष्मी आज ये छिन्न मस्ता का अवतार किस लिए धारण करना चाहती है? सुनो भी ध्रुवस्वामिनी, नहीं, मैं न मरूँगी, क्योंकि तुम आ गए हो। मेरी शिविका के साथ चामर सज्जित अश्व पर चढ़कर तुम ही उस दिन आए थे न? तुम्हारा विश्वास पूर्ण मुखमंडल मेरे साथ जाने में क्यों इतना प्रसन्न था? प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियाँ। छायावादी साहित्यकार श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक के प्रथम अंक से लिया गया है। संदर्भ, यहाँ नाटककार श्री जयशंकर प्रसाद ने अपने इस नाटक के माध्यम से पुरुष सत्तात्मक समाज में नारी के विद्रोह द्वारा उसके अस्तित्व, उसकी अस्मिता, उसके अधिकार, अनुचित विवाह से मोक्ष व पुनर्लगन की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया है। यहाँ उस घटना का उल्लेख है जब महादेवी ध्रुवस्वामिनी शकराज के संधि प्रस्ताव के कारण रामगुप्त द्वारा लिए गए निर्णय में वो सहभागिता नहीं देना चाहती, अर्थात उसे रामगुप्त के द्वारा उसका सहयोग न करना और उसे संधि के अनुसार उपहार में देना, उसे उपहार की वस्तु में कहना, यह सब अनुचित लगा, अपमान का विषय लगा। अतः वो अपने जीवन को समाप्त कर इस अपमानित जीवन जीने से बचना चाहती है। लेकिन जैसे ही वो आत्महत्या को तत्पर होती है, चंद्रगुप्त वहाँ पहुँच जाते हैं और महारानी को आत्महत्या करने से रोक लेते हैं। तब ध्रुवस्वामिनी निराश होकर कहती है कि प्रत्येक जीवन मानव की अपनी इच्छा के अनुसार निर्वाह करने वाली संपत्ति है, परंतु अब उसे लगता है कि यह जीवन भी उसका अपना नहीं रहा। तब चंद्रगुप्त उसे समझाते हुए कहते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ यहाँ इन पंक्तियों में चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी को समझाता है कि देवी, जीवन विश्व की संपत्ति है कि मनुष्य उसे अपनी संपत्ति समझने की भूल करता है। मानव का शरीर इस संसार के अनेक कार्यों का संपादन करने के लिए है, पूर्ण करने के लिए है, और उसके हर छोटे बड़े कदम का प्रभाव समूची मानव जाति पर पड़ता है, विश्व इतिहास पर पड़ता है, सृष्टि के संचालन पर पड़ता है। अतः उसका शरीर और उसका जीवन उसका नहीं होता, बल्कि उस पर पूरे विश्व का अधिकार होता है। प्रमाद से प्रमाद होता है गलती, भूल, संदेह, भ्रम इत्यादि। कि कोई व्यक्ति यदि गलती से कोई भूल कर बैठे तो उस भूल के पश्चाताप स्वरूप क्षणिक आवेश, क्षणिक होता है पल भर का, आवेश जोश, जोश किस बात का? निराशा का, असफलता का, बदनामी का, आदि आदि ऐसे विकार जो मनुष्य को कमजोर बनाते हैं, या दुख की कठिनाई से कि जीवन में दुखों को झेलने से, संघर्ष करने से डरकर उसे नष्ट करना ठीक नहीं है। कि हे महादेवी, इस संसार में प्रत्येक मानव का जीवन विश्व की धरोहर है। किसी भी व्यक्ति को उसे गलती होने पर पल भर की निराशा अथवा आवेश में आकर, जोश में आकर या जीवन के संघर्षों से डरकर उसे समाप्त करना उचित नहीं है। अर्थात कहने का भाव यह है कि मानव जीवन की समस्याओं का समाधान संघर्षों से छुटकारा आत्महत्या नहीं है, बल्कि यह तो मनुष्य के लिए एक नए पश्चाताप की और बढ़ती हुई उसके जीवन की त्रासदी है। फिर चंद्रगुप्त पूछते हैं, गुप्त कुल लक्ष्मी कि गुप्त वंश में आई हुई गुप्त कुल की बहू। अर्थात कहने का भाव यह है कि गुप्त वंश की महारानी आज यह छिन्न मस्ता का अवतार किस लिए धारण करना चाहती है। छिन्न मस्ता एक देवी का नाम है। दस विद्याएँ होती हैं, उनमें से एक विद्या इस प्रकार की भी है कि देवी कृपाण से अपना सिर काटकर अपने हाथ पर रखती है, तब से उसका नाम छिन्न मस्ता हुआ। छिन्न माने कटना, मस्ता माने मस्तक। तो यहाँ आज गुप्त कुल की कुलवधु क्यों कृपाण से, कटार से अपने जीवन को नष्ट करने पर उतारू हो रही है? मैं सुनना चाहता हूं कि आज महादेवी ने छिन्न मस्ता देवी का रूप धारण क्यों किया है। तब उसके उत्तर में ध्रुवस्वामिनी कहती है, नहीं मैं न मरूंगी। कि नहीं युवराज, मैं अब नहीं मरना चाहती। चंद्रगुप्त के प्रश्न के उत्तर में ध्रुवस्वामिनी कहती है, नहीं राजकुमार, अब मैं अपने जीवन का त्याग नहीं करूंगी, क्योंकि तुम आ गए हो, अब तुम मेरे पास पहुंच गए हो और तुम वही हो। मेरी शिविका, मेरी पालकी कहां से आ रही थी? उसके पिता के घर से, के साथ कि मेरी पालकी जब गुप्त कुल में लाई जा रही थी उस समय चामर सज्जित, कि तुम चामर से सजे हुए घोड़े पर चढ़कर मुझे मेरे पिता के घर से लिवा लेने गए थे और तुम्हारा ये विश्वास से भरा हुआ चेहरा उस दिन ना जाने क्यों मुझे लाते हुए इतना प्रसन्न था, खुश था, आनंद मगन था। आइए प्यारे बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ ध्रुवस्वामिनी को आत्महत्या से रोकते हुए चंद्रगुप्त उसे समझाते हैं कि हे महादेवी, यह जीवन संपूर्ण विश्व की धरोहर होती है। किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन का अंत करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि उसका प्रत्येक कार्य, उसका प्रत्येक आचरण, उसका प्रत्येक व्यवहार इस संपूर्ण प्रकृति के संचालन को किसी न किसी रूप में अवश्य प्रभावित करता है। अतः पल भर की भूल पर, किसी प्रकार का संदेह होने पर और क्षण भर के आवेश में आकर, जोश में आकर, निराशा से घिरकर, हताशा से घिरकर अथवा संघर्ष की कठिनाइयों से डरकर मनुष्य को आत्महत्या के विषय में कभी नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि आत्महत्या उसके जीवन की कठिनाइयों का समाधान नहीं है, बल्कि ये जीवन की कठिनाइयों को बढ़ाने का एक तरीका है। और फिर आज मैं ये जानने को बेचैन हूं, जानना चाहता हूं कि गुप्त साम्राज्य की कुलवधू क्यों आज छिन्नमस्ता देवी की भांति अपना सिर इस कृपाण से काटकर मृत्यु को गले लगाना चाहती है। छिन्नमस्ता एक देवी का नाम है जो दस विद्याओं को सीखने वाली है और एक विद्या के अनुसार वह कटार से अपना सिर काटकर, वह कृपाण से अपना सिर काटकर हाथ पर रखती है। तब से उसका नाम छिन्नमस्ता पड़ा। तो आज गुप्त कुल की कुलवधू छिन्नमस्ता का अवतार धारण किए हुए क्यों है, मैं ये जानना चाहता हूं। तब ध्रुवस्वामिनी उत्तर में कहती है, राजकुमार, अब मैं नहीं मरूंगी, क्योंकि अब तुम आ गए हो और तुम वो हो जो मुझे मेरे पिता के घर से लिवा लेने गए थे। तब मेरी पालकी के साथ तुम्हारा चामर से सजा हुआ घोड़ा और उस पर तुम्हारा आत्मविश्वास से भरा हुआ चेहरा न जाने क्यों उस दिन आनंद से, प्रसन्नता से, खुशी से झूम रहा था। भावार्थ, यहाँ कहने का भाव यह है कि आत्महत्या करना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। विशेष, प्रत्येक मानव का जीवन संपूर्ण विश्व की धरोहर होता है, अतः उसे नष्ट न करना चाहिए, यह संदेश दिया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, शांत रस प्रसाद गुण है, अभिधा शब्द शक्ति है, संवादात्मक शैली है, दृश्य बिंब का प्रयोग हुआ है। जीवन विश्व की संपत्ति है, यह कथन पूर्ण रूप से सार्थक और सटीक है। पद संख्या चौसठ, चंद्रगुप्त, मैं गुप्त कुल वधु को आदर सहित ले जाने के लिए गया था, फिर प्रसन्न क्यों ना होता? ध्रुव स्वामिनी, तो फिर आज मुझे शक शिविर में पहुँचाने के लिए उसी प्रकार तुमको मेरे साथ चलना होगा। आँसू पहुँचती है। चंद्रगुप्त आश्चर्य से, यह कैसा परिहास? ध्रुव स्वामिनी, कुमार, यह परिहास नहीं, राजा की आज्ञा है। शकराज को मेरी अत्यंत आवश्यकता है। यह अवरोध बिना मेरा उपहार दिए नहीं हट सकता। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी की उस बात का उत्तर देते हुए कि मुझे मेरे पिता के घर से जब पालकी में ला रहे थे तो यह चेहरा इतना अधिक प्रसन्न क्यों था, उसका उत्तर देते हुए चंद्रगुप्त कहते हैं कि मैं गुप्त साम्राज्य की गृह लक्ष्मी लेने गया था, कुलवधु लेने गया था और पूर्ण आदर भाव के साथ लाने गया था। मेरी खुशी का ठिकाना कैसे होता? अर्थात मैं अपने कुल की कुलवधु लेने गया था तो मेरा खुश होना, तो मेरा आनंद मग्न होना स्वाभाविक था। ध्रुव स्वामिनी, तो फिर आज मुझे शक शिविर में पहुँचाने के लिए उसी प्रकार तुमको मेरे साथ चलना होगा। तो जिस प्रकार तुम गुप्त साम्राज्य में मुझे मेरे पिता के घर से लेके आए थे, आज उसी प्रकार मेरा पति मुझे शक शिविर में भेजना चाहता है। अतः आप उसी प्रकार विश्वास के साथ प्रसन्नता पूर्वक चामर सज्जित अश्व पर बैठकर मुझे शकराज के पास भी पहुँचाया आइए। तब चंद्रगुप्त हैरान होकर पूछता है, यह कैसा परिहास कि यह किस प्रकार का मजाक कर रही हूँ? परिहास होता है मजाक करना। कि देवी ये कैसा मजाक है, मैं अपने कुल की कुल लक्ष्मी को भला दूसरे को कैसे भेंट कर सकता हूँ? ध्रुव स्वामिनी, राजकुमार, यह परिहास नहीं, राजा की आज्ञा है कि राजकुमार यह मेरी मजाक नहीं है, यह राजा का आदेश है, क्योंकि शकराज को मेरी बेहद जरूरत है।
और यह जो रुकावट गुप्त साम्राज्य के लिए बनी हुई है, यह जो मुसीबत गुप्त साम्राज्य के लिए बनी हुई है कि उसके आक्रमण का जो डर बना हुआ है, वो मेरा उपहार दिए बिना नहीं हट सकता। और उस आक्रमण से बचने के लिए, उस युद्ध से बचने के लिए महाराज ने मुझे शक शिविर में उपहार के रूप में भेजने का फैसला कर लिया है। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। संदर्भ, जब ध्रुवस्वामिनी चंद्रगुप्त से पूछती है कि मुझे मेरे पिता के घर से लेने गए, तो उस समय यह आत्मविश्वास और विश्वास से भरे चेहरे पर इतनी खुशी क्यों छाई हुई थी? तब चंद्रगुप्त उत्तर देने लगे। उत्तर देते हुए कहते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ कि मैं गुप्त साम्राज्य के लिए कुलवधु लेने गया था, उसकी लक्ष्मी लेने गया था और आदर के साथ लेने गया था, तो भला मैं प्रसन्न क्यों ना होता, खुश क्यों ना होता। तब ध्रुवस्वामिनी व्यंग में कहती है, तो फिर आज एक बार फिर मुझे उसी विश्वास के साथ, उसी प्रसन्नता के साथ, उसी प्रकार चामर सज्जित घोड़े पर बैठकर शक शिविर तक भी पहुंचाया ये। तब चंद्रगुप्त हैरान होकर पूछता है, महारानी ये आप मुझसे कैसा मजाक कर रही हैं? ध्रुवस्वामिनी, राजकुमार यह मजाक नहीं है, यह महाराज का आदेश है, क्योंकि शकराज को मेरी बेहद जरूरत है। उनके लिए इस समय मेरा प्राप्त करना बहुत जरूरी है। और गुप्त साम्राज्य पर जो संकट के बादल छाए हुए हैं, जो युद्ध घिर आया है, वो केवल मुझे उपहार में देने पर ही हट सकता है। इसलिए रामगुप्त ने गुप्त साम्राज्य को हानि से, नुकसान से बचाने के लिए मुझे उपहार में देना तय कर लिया है। भावार्थ, नाटककार के कहने का भाव यह है कि ध्रुवस्वामिनी इस वाक्य के माध्यम से चंद्रगुप्त के मन के भावों को जानना चाहती है। विशेष, यहाँ चंद्रगुप्त का ओजस्वी रूप तथा ध्रुवस्वामिनी की विवशता का प्रत्यक्ष दर्शन कराया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली का प्रयोग है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली है, अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या पैंसठ, चंद्रगुप्त आवेश से, यह नहीं हो सकता महादेवी, जिस मर्यादा के लिए, जिस महत्व को स्थिर रखने के लिए मैंने राजदंड ग्रहण न करके अपना मिला हुआ अधिकार छोड़ दिया, उसका यह अपमान मेरे जीवित रहते आर्य समुद्रगुप्त के स्वर्गीय गर्व को इस तरह पद दलित न होना पड़ेगा। ठहर कर और भी एक बात है, मेरे हृदय के अंधकार में प्रथम किरण सी आकर जिसने अज्ञात भाव से अपना मधुर आलोक ढाल दिया था, उसको भी मैंने केवल इसीलिए भूलने का प्रयत्न किया कि सहसा चुप हो जाता है। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ पर उस घटना का उल्लेख है जब युद्ध से बचने के लिए रामगुप्त ध्रुवस्वामिनी को शकराज के पास उपहार के रूप में दे देना चाहता है और ध्रुवस्वामिनी चंद्रगुप्त से आग्रह करती है कि वह उन्हें शक शिविर तक पहुंचाया। तब अपने कुल की कुल लक्ष्मी का इस प्रकार अपमान होते देखकर चंद्रगुप्त जोश से भरकर कहने लगा कि यह नहीं हो सकता। व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ आवेश से कि वे क्रोधित होकर जोश में आकर कहने लगा, महादेवी यह कतई नहीं हो सकता। जिस मर्यादा के लिए, कि जिस सम्मान की रक्षा के लिए, जिस गुप्त कुल के यश को बचाए रखने के लिए, जिस महत्व को स्थिर रखने के लिए, कि गुप्त वंशीय सम्मान को हमेशा बनाए रखने के लिए मैंने राजदंड ग्रहण न करके अपना मिला हुआ अधिकार छोड़ दिया, कि मैंने अपने शासन का अधिकार जो पिता ने मुझे दिया था वह भी इसलिए त्याग दिया कि दो भाइयों के झगड़े से गुप्त वंश के आपसी कलह की घटना जग जाहिर हो जाएगी और इस प्रकार गुप्त सम्मान हमेशा के लिए नष्ट हो जाएगा और शक्ति कमजोर पड़ जाएगी। उसका यह अपमान कि मेरे द्वारा किए गए उस त्याग का इतना बड़ा अपमान, मेरे जीवित रहते आर्य समुद्रगुप्त के स्वर्गीय गर्व को इस तरह पददलित ना होना पड़ेगा कि जब तक मैं जीवित हूं तब तक आर्य समुद्रगुप्त ने जो यश कमाया है, कीर्ति कमाई है, गौरव कमाया है, सम्मान कमाया है, वह कभी भी किसी के पैरों तले नहीं कुचला जाएगा। पद दलित का होता है पैरों से रोंद देना, कि महाराज समुद्रगुप्त के द्वारा अर्जित उस सम्मान को मैं किसी को भी पैरों से नहीं कुचलने दूंगा। ठहर कर और कुछ पल रुकता है। और भी एक बात कि एक और बात है, मेरे हृदय के अंधकार में प्रथम किरण सी आकर कि मेरे मन में जो अंधेरा छाया हुआ था, अर्थात मेरे मन में जहां कोई तस्वीर नहीं थी, वहां प्रकाश की पहली किरण बनकर, प्रेम की पहली भावना बनकर, बड़े अज्ञात भाव से जिसने मेरे जीवन को आलोकित कर दिया, प्रकाशित कर दिया, उसको भी मैंने केवल इसीलिए भूलने का प्रयत्न किया कि उसको भी मैं इसीलिए भूल गया कि गुप्त साम्राज्य के सम्मान को तनिक भी ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। और आज गुप्त साम्राज्य का इतना बड़ा अपमान, और वो भी मेरे जीवित रहते, महादेवी, ये कभी नहीं हो सकता। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यह पद व्याख्या की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी की बात को सुनकर जोश से भरकर कहने लगा, यह नहीं हो सकता महादेवी कि हे महादेवी, यह कभी नहीं हो सकता कि महाराज आपको उपहार में शकराज के पास भेज पाए। जिस मर्यादा के लिए, जिस महत्व को स्थिर रखने के लिए, कि जिस गुप्त कुल के सम्मान को बनाए रखने के लिए, गुप्त कुल की प्रतिष्ठा को बढ़ाए रखने के लिए मैंने अपने पिता के द्वारा दिए गए शासन के अधिकार को भी आसानी से छोड़ दिया, ताकि भाइयों के बीच की कलह जग ज़ाहिर ना हो और गुप्त कुल की प्रतिष्ठा को धक्का ना लगे। लेकिन आज उस त्याग का इतना बड़ा अपमान मैं बिल्कुल सहन नहीं कर पाऊँगा। और मेरे जीवित रहते स्वर्गीय पिताश्री आर्य समुद्रगुप्त के यश को, कीर्ति को, सम्मान को, गर्व को कोई ठेस लगे या वो किसी के पैरों तले कुचला जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। और पल भर रुक कर कहते हैं कि मेरे अंधेरे जीवन में जो प्रकाश की पहली किरण की भांति अनजाने में ही आकर समा गई और मेरे जीवन का, मेरे हृदय का हर कोना जिसने अपने आलोक से भर दिया, उसको भी मैं सिर्फ़ इसीलिए भूलने की कोशिश करता रहा ताकि पारिवारिक कलह बढ़ने ना पाए और आर्य समुद्रगुप्त का यश किसी भी प्रकार से क्षीण ना हो, कमज़ोर ना हो, कलंकित ना हो। भावार्थ, कहने का भाव यह है कि चंद्रगुप्त ने अपने त्याग से गुप्त साम्राज्य के यश को बनाए रखने की कोशिश की। विशेष, यहाँ चंद्रगुप्त के त्याग का वर्णन किया गया है और उनके ओजस्वी, साहसी स्वरूप को उभारा गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, वीर रस ओज गुण है, व्यंजना शब्द शक्ति है, संवादात्मक शैली है, अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या छियासठ, ध्रुव स्वामिनी, आँखें बंद किए कुतूहल भरी प्रसन्नता से। हाँ हाँ कहो कहो, शिखर स्वामी के साथ रामगुप्त का प्रवेश। रामगुप्त, देखो तो कुमार, यह भी कोई बात है? आत्महत्या कितना बड़ा अपराध है, चंद्रगुप्त। और आपसे तो वह भी नहीं करते बनता, रामगुप्त। शिखर स्वामी से, देखो कुमार के मन में छिपा हुआ कलुष कितना कितना भयानक है।
यहाँ नाटककार ने उस घटना का उल्लेख किया है जिसके अंतर्गत चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी के अपने जीवन में आगमन से होने वाली खुशी का वर्णन करते करते अचानक रुक जाता है। तो जिज्ञासावश ध्रुवस्वामिनी कहती है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ ध्रुवस्वामिनी आँखें बंद किए कुतूहल भरी प्रसन्नता से, कुतूहल आश्चर्य, जिज्ञासा, प्रसन्नता खुशी से कि ध्रुवस्वामिनी चंद्रगुप्त की बातों को बड़े आश्चर्य से जिज्ञासा से भरकर खुशी खुशी सुन रही है। और वो कहती है कि हाँ कुमार, आप जो कहते हैं उसे कहते रहिए। हाँ हाँ आप ठीक कह रहे हैं, कहो कहो, बताओ। और उसी समय शिखर स्वामी रामगुप्त के साथ ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में प्रवेश करते हैं, आ जाते हैं। रामगुप्त चंद्रगुप्त से कहते हैं कि देखो तो कुमार, कि राजकुमार देखो, यह कौन सी बात हुई कि महादेवी आत्महत्या करने को तत्पर है और आत्महत्या करना कितना बड़ा अपराध होता है, कितना बड़ा दुष्कर्म है। और जब व्यंग से चंद्रगुप्त कहता है, और आपसे तो वह भी नहीं करते बनता कि आप तो आत्महत्या भी नहीं कर सकते, जो इतनी लज्जाजनक, जो इतनी शर्मनाक संधि की शर्त को स्वीकार कर रहा है, वह कैसा वीर, कैसा योद्धा, कैसा साहसी और कैसा देश का राजा है। ऐसे कुत्सित वर्ग को, ऐसे दुष्कर्म को करने से पूर्व तो मनुष्य को आत्महत्या ही कर लेनी चाहिए, जीवन ही समाप्त करना चाहिए, ताकि उसका जीवन कलंकित तो ना हो। रामगुप्त शिखर स्वामी से कि वह शिखर स्वामी से कहने लगा, देखो कुमार के मन में छिपा हुआ कलुष, कि देखो अमात्य, राजकुमार के मन में मेरे प्रति कितना द्वेष, कितना नफरत, और यह बड़ा ही भयानक है, किसी भी समय कोई भी नुकसान कर सकता है। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ जब चंद्रगुप्त अपने जीवन में ध्रुवस्वामिनी के प्रवेश से होने वाले प्रभाव का वर्णन करते करते अचानक रुक जाते हैं, तो खुशी से भरी जिज्ञासा के साथ ध्रुवस्वामिनी कहती है, हाँ हाँ राजकुमार, कहो कहो। उसी समय रामगुप्त शिखर स्वामी के साथ ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में प्रवेश करते हैं। तब राजा राजकुमार से कहते हैं कि देखो ना कुमार, यह भी कोई बात है कि राजकुमारी, यह भी कोई बात है कि महादेवी आत्महत्या करने के लिए तैयार है, तत्पर है। और फिर आत्महत्या करना कितना बड़ा पाप है, कितना बड़ा अपराध है। तब चंद्रगुप्त व्यंग से कहने लगा, महाराज, आपसे तो वह भी नहीं बनता कि ऐसी लज्जाजनक, शर्मजनक संधि की शर्त को स्वीकार कर अपनी ही पत्नी को किसी और को उपहार में देने से अच्छा है कि अपने जीवन का नाश कर दिया जाए अथवा युद्ध लड़ते हुए शहादत को प्राप्त कर शौर्यपूर्ण मृत्यु को स्वीकार किया जाए। और आपने ऐसा दुष्कर्म कैसे स्वीकार कर लिया? कैसे गुप्त साम्राज्य के सम्मान को मिट्टी में मिलाने की सोच ली? तब रामगुप्त शिखर स्वामी की ओर मुड़कर कहने लगा, देखो, राजकुमार के मन में मेरे प्रति कितनी ईर्ष्या, कितनी नफरत, कितना द्वेष भरा हुआ है। यह कितना भयानक है। किसी भी समय इसका द्वेष, इसका जहर जब बाहर आएगा तो मुझे नुकसान पहुँचा सकता है, हानि पहुँचा सकता है, अर्थात कभी भी राजकुमार राजद्रोह की स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। भावार्थ, नाटककार के कहने का भाव यह है कि आत्मगौरव से भरा हुआ चंद्रगुप्त रामगुप्त के निर्णय का विरोध कर आर्य समुद्रगुप्त के सम्मान को सुरक्षित रखना चाहता है। विशेष, यहाँ चंद्रगुप्त की गर्व से भरी मूर्ति उजागर हुई है, शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, प्रसाद गुण है, व्यंजना शब्द शक्ति है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो। इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।